नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो के अंदर। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग जानने वाले अगले वीक में हमारा मार्केट किस तरह से रिएक्ट कर सकता है, क्योंकि अगर पीछे की साइड में देखोगे मार्केट पीछे के पूरे वीक में हम लोगों को मार्केट डाउन ट्रेंड में ही देखने को मिल गया था। क्या अभी रिवर्सल आएगा, मार्केट पॉजिटिवली जा सकता है, नहीं जा सकता है, वो सब चीज़ें हम लोग देखने वाले हैं। और अगले वीक यानी मंडे के दिन हम लोगों का किस तरह से पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा। मंडे के दिन हालांकि मार्केट बंद है, लेकिन ट्यूसडे के दिन किस तरह से पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा, किस तरह से हमारा एनालिसिस रहेगा, कौन कौन सी लेवल है जो कि काम की रहेगी, वो सब चीज़ों के ऊपर हम लोग अभी बात करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखना ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो बेसिकली यहाँ पर हमारा जो निफ्टी का वन डे टाइम फ्रेम यहाँ पर चल रहा है और इसके अंदर आप लोग जैसे कि देख पाओगे हमारा जो चार्ट है वन डे टाइम फ्रेम के अंदर कुछ इस तरह से नजर आता है। सो, यहाँ पर अगर देखा जाए दोस्तों मार्केट इस ऐसी लेवल के आसपास आ चुका है जहाँ से दोस्तों मार्केट यहाँ पर रिवर्स भी कर सकता है, नहीं तो एक कंसोलिडेशन जोन के अंदर भी यहाँ पर मार्केट हम लोगों को देखने को मिल सकता है। क्योंकि दोस्तों अगर यहाँ पर एक्चुअली देखा जाए तो मार्केट के अंदर हम लोगों को ये वाला जो जोन है, ओके एक सेकेंड मैं क्या करता हूँ इसको एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ क्योंकि आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए। सो, यहाँ पर अगर देखा जाए दोस्तों इस लाइन के आसपास आप लोग देख लेना, यहाँ पर दोस्तों इस लाइन को जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इस जोन के आसपास, एक्चुअली ये लाइन नहीं है, ये एक्चुअली एक जोन है। उस जोन को ड्रॉ करने के लिए हम लोगों को और एक लाइन की जरूरत पड़ेगी। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर और एक लाइन को ड्रॉ कर लेता हूँ। सो बेसिकली दोस्तों इस जोन के आसपास अभी मार्केट आ रहा है और इस जोन को यहाँ पर ये सपोर्ट की तरह एक्ट भी कर सकता है। मतलब कि दोस्तों जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, जैसे पीछे की साइड में आप लोग देखोगे यहाँ पर मार्केट आया था, इसके अंदर थोड़ा कंसोलिडेट हुआ, उसके बाद में मार्केट ऊपर की साइड में गया, फिर से एक बार इसके अंदर थोड़ा सा कंसोलिडेट हुआ, फिर से ऊपर की साइड में गया और अभी दोस्तों इसके आसपास ही आ रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोगों के चांसेस ये है कि यहाँ से मार्केट थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा कंसोलिडेट करके ऊपर की साइड में भी मूव देखने को मिल सकता है, नहीं तो दोस्तों इस लाइन के बीच में आकर के यहाँ पर इन दोनों जोन के अंदर, मतलब इन दोनों लाइन्स के अंदर, इस जोन के अंदर कंसोलिडेट भी मार्केट कर सकता है। और दोस्तों अगर देखा जाए तो इस कंसोलिडेशन के बाद में हम लोगों को एक अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड दोनों के अंदर एक डायरेक्शनल काफी बढ़िया सा यहाँ पर मूवमेंट देखने को मिल सकता है निफ्टी के अंदर। हालांकि दोस्तों ये दोनों ही लाइंस काफी ज़्यादा काम की है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो ये दो ही लाइंस थे जिनके अंदर मार्केट अभी थोड़ा सा कंसोलिडेट भी हो सकता है। हालांकि इसके अंदर थोड़ा सा टाइम जाएगा, इसके अंदर मार्केट आने के लिए थोड़ा टाइम जाएगा, लेकिन लोअर टाइम फ्रेम के अंदर अगर मान लो आप लोग लोअर टाइम फ्रेम के अंदर अगर दोस्तों यहाँ पर इस लाइन को ब्रेक करके नीचे की साइड में आता है और यहाँ पर लोअर टाइम फ्रेम के अंदर पंद्रह मिनट से आगे की कैंडल देख लेना, उसके अंदर अगर आपको यहाँ पर कोई भी रिवर्सल पैटर्न वगैरह देखने को मिलता है, वहाँ से हम लोगों को यहाँ पर एक रिवर्स हम लोगों को ट्रेड मिल सकता है, मतलब कि एक पॉजिटिव साइड में हम लोग वहाँ पर ट्रेड प्लान कर सकते हैं। हालांकि सेलिंग की तरफ हम लोगों का कोई भी पॉइंट ऑफ व्यू नहीं रहेगा, यहाँ पर हमारा जो कुछ भी पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा इस लाइन के अंदर आने के बाद में हम लोगों का जो पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा वो रहेगा हमारा पॉजिटिव पॉइंट ऑफ व्यू, मतलब कि हम लोग बाइंग की तरफ बढ़ सकते हैं। हालांकि दोस्तों ये वीडियो पूरा एजुकेशनल पर्पज़ के हिसाब से, यहाँ पर मैं कोई भी आपको बाय या सेल रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। मेरा जो पर्पज़ है वो ये एनालिसिस आपके साथ में शेयर करना, मेरा जो आ, मतलब मैं जो कुछ भी चीज़ें सीख रहा हूँ, जो कुछ भी चीज़ें मैंने सीखी है और जो मेरा एक्सपीरियंस है उसके ऊपर मैं वीडियोस बना रहा हूँ। और आपको जो कुछ भी आपका एक्सपीरियंस है, आपका जो कुछ भी एनालिसिस है आपका भी फर्ज बनता है कि आप लोग कमेंट बॉक्स के अंदर थोड़ी बहुत चीज़ें एक्सप्लेन करते जाओ, ठीक है। सो बेसिकली निफ्टी के अंदर ये सब चीज़ें थी। अभी हम लोग क्या कर लेते हैं, बैंक निफ्टी के अंदर एंट्री कर लेते। तो दोस्तों यहाँ पर बैंक निफ्टी के अंदर भी अगर देखा जाए, बैंक निफ्टी के अंदर भी हम लोग को ऑलमोस्ट उसी तरह से सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। इसके अंदर अगर देखा जाए दोस्तों वन डी टाइम फ्रेम के अंदर भी मार्केट उसी लेवल के आसपास आ रहा है। यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, निफ्टी के अंदर, बैंक निफ्टी के अंदर हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा मार्केट को जूम आउट करके यहाँ पर एक जोन यहाँ पर ड्रॉ कर लेता हूँ ताकि आपको थोड़ी बहुत चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए। ओके, सो यहाँ पर ये वाला एक जोन मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया है। इसका रीजन क्या है, रीजन सिंपल है कि यहाँ पर पीछे की साइड में यहाँ पर इसने एक रेजिस्टेंस फेस किया था और उसी के आसपास यहाँ पर मार्केट बाद में कंसोलिडेट भी हुआ था। के चांसेस यही रहेंगे इस पॉइंट पे, मतलब इस पॉइंट पे अगर देखा जाए प्रॉपरली तो इस पॉइंट पे ज़्यादा करके चांसेस यही रहेंगे कि इसके आसपास थोड़ा सा कंसोलिडेट करेगा, कंसोलिडेट करने के बाद में ऊपर की साइड में मूवमेंट मिल सकता है। लेकिन दोस्तों हो सकता है कि यहाँ पर ये वाला जो लो पॉइंट है प्रीवियस उसको भी ब्रेक करके नीचे की साइड में मार्केट जा सकता है, लेकिन ज़्यादा टाइम तक नीचे की साइड में नहीं जाएगा। अगर इस वाले लो को ब्रेक करके नीचे की साइड में अगर मार्केट जाता है दोस्तों, और थोड़े से लोअर टाइम फ्रेम पे अगर आप लोग देखोगे थर्टी मिनट, एक घंटा, इस तरह से अगर आप लोग देखते हो थर्टी मिनट से आगे की जो टाइम फ्रेम है उनके अंदर अगर आप लोग देखोगे इस लो, लोअर टाइम फ्रेम के अंदर से, मतलब लो, ये जो लो पॉइंट है उसको ब्रेक करके अगर मार्केट नीचे की साइड में जाएगा, वहाँ पर कोई भी आपको अगर पैटर्न वगैरह मिलता है वहाँ से रिवर्सल हम लोगों को वहाँ पर देखने को मिल सकता है। लेकिन ये वाला जो जोन है दोस्तों, ये वाला जोन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, मतलब ये वाला जो जोन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि पीछे भी अगर आप लोग देखोगे तो पीछे की साइड में भी आप लोग देख सकते हो काफ़ी बढ़िया सा यहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह ये जो जोन है वो एक्ट हुआ था। सबसे पहली बार आप लोग यहाँ पर देख पाओगे यहाँ पर रेजिस्टेंस, उसके बाद में यहाँ पर थोड़ा कंसोलिडेट, उसके बाद में यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ पर एक बार सपोर्ट की तरह एक्ट हुआ है और उसके बाद में अभी मार्केट उसी जोन के आसपास आ चुका है, यहाँ पर सपोर्ट और उसी जोन के आसपास अभी आ चुका है। तो यहाँ से सपोर्ट लेकर के ऊपर की साइड में जाए तो वहाँ पर पॉजिटिव मूवमेंट के साथ में हम लोग जा सकते हैं। हालांकि इसके लिए थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन अगर आपको देखना है कि अगले वीक में किस तरह से हो सकता है तो अगले वीक में बस यही चीज़ें हो सकती है। तो I hope दोस्तों आपको बैंक निफ्टी और निफ्टी का एनालिसिस आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो के लिए Like Share Subscribe कर देना। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। Thank you so much for watching this video.